अक्टर रितिक रौशन ने अपने और कंगना के लीगल ट्रबल पर अपनी चुपी तोड़ते हुए गुरवार को ये कहा कि जिस इमेल आईडी को उनकी इमेल आईडी बताया जा रहा है वह उनकी नहीं है रितिक ने अपनी एक ओफिशिल स्टेटमेंट भी जारी की है जिसमें कहा गया है कि जो मेल id at roshan at email.com मेरी बतायी जा रही है वह आईडी मेरी नहीं है मैंने 12 दिसमबर 2014 में इसके खिलाफ Mumbai Cyber Crime Cell में इसके खिलाफ तब शिकायत दर्ज करवाई थी जब मुझे पता चला कि कोई बहरूप या मेरे नाम से उनसे बाचीत कर रहा है जिनका नाम इस मामले में लिया जा रहा है मेरा इस आईडी से कुछ लेना देना नहीं है मैंने 5 मार्च 2016 को फिर से इस शिकायत को दर्ज करवाया और Crime Unit उस शक्स को पकड़ने की कोशिश कर रही है एक बार उस शक्स को पकड़ लिया जाए फिर ये मामला यहीं खत्म हो जाएगा बाकी जो भी आरोब दूसरे पक्षने लगाए हैं उनमें सच कोछ ही पाया गया है मुझे इस पर चुप रहने को कहा गया था इसलिए मैंने पिछले दो सालों में इस पर कभी कुछ नहीं कहा कंगना और रितिक के इस विवाद ने तब जोर पकड़ा जब कंगना ने रितिक को एक इंटर्व्यू में अपना एक्स बॉइफरेंड बताया इस इंटर्व्यू में कंगना से ये पूछा गया था कि क्या आश्यकी 3 में उनकी जगा सोनम कपूर को साइन करवाने में रितिक का हाथ है इस पर कंगना ने कहा था कि पता नहीं एक्स बॉइफरेंड आपकी अटेंशन पाने के लिए ऐसा क्यों करते हैं